जिस तरह से बल्लेबाजी किया रविंद्र जड़ेजा ने 175 नाबाद थे 228 गेंदों का उन्होंने सामना किया और 174 और 3 छक्के लगाए और उनकी एक शांदार साज़िदा रही हुई 103 रनों की महमद शमी के साथ उसी के बजलत बारत ने 574 पर आठ बनाया तरह मैं हम लग विए भारे में भी झिकर की थी कि लुझ की लांच के बाद विर जडेजा अच परढवलिग सेज़ पहले बही हेँ बारत बीज़ को चांद है रही थी मम और बारत बाद को युज़ बहा है आज़ेकित को एफ न स्री-Lankan बोलेज़ वैसे ही पहा यह जो एक सो तीन रांगे साजीदारी है जो उसका था शामी के साथ शामी ने सर्फ 20 रन बनाया उसमें देरेस्ट 83 रांगे स्कोर्ट बाई जडेजा और बहुती अग्रेसिव बैट करके एक सो चेह रांगे हैं in 17.2 overs from lunch till the time that India declared at a run rate of 6.16 that is phenomenal in test cricket यह वंडे की तरह बैटिंग की जडेजाने कोई भी मौकर नहीं चोड़ा उसने जहां उसको chances मिले to score runs whether it's a boundary or a six brilliant brilliant batting और अगर Kaptaan Rohit Sharma और दोड़ाई बरते हैं तो शायद वो अपना दोसों भी पूरा कर सकते हैं क्यों है आपको आपको सही लगे as a captain captain or coach or team management decide करते हैं तो फिर देनी गोएड और देक्लेर और देक्लेर और तेक्ट गेम फोर्वर्ड मिलस्टोंस पर अगर आप फोकस करते रहें तो शायद कोई तीम कभी कोई मागी पाई तो I think overall and with somebody like Jadeja who's known to be a massive team player की ऐसे situations और भी आएंगे I'm sure he'll score lot more runs so अबके लिए 175 not out is a brilliant brilliant score, his highest score, his first his highest score was just 100 so a brilliant innings from him and now he will come on to the field also with that added josh added momentum that now he will try and prove his his worth with his bowling and Jadeja he played the true batting all-rounders innings today and that has shifted the momentum massively in India's way आपको बता दे कि जड़ेजा 175 run बनाकर number 7 पर भारत के लिए सबसे बड़ा score बनाने वाले बारतिये बने हैं उन्होंने कपिल देव की पारी को पार करके आज 175 बनाया नाबाद रहे उन्होंने कि उन्होंने कि उन्होंने की आजा सकते लिए औरतु कावी कि अज़ा सकते हैं